नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका MStudy के YouTube चैनल पे मेरा नाम है जै और मैं आपके लिए इंफर्मेटिव और एग्जामिनिशन रिगार्डिंग वीडियो लेकर आता रहूंगा तो आईए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को आज की जो वीडियो है वह राजिस्तान क में निकाली है पूरे राजस्तान में उसके रिगार्डिंग में आपसे रूबरू होने वाला हूं तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं चलिए बिना समय वेस्ट कि आज की वीडियो को शुरू करते हैं आज की वेकेंसी है वह है राजस्तान कोपरेटिव बैंक examination होगा कैसा इसका सारा जो process है सारा जुस लेबर है और recruitment process है कैसे examination होगा कौन-कौन से section आने वाले हैं और कब इसकी date होगी उन सब के बारे मैं आज मैं आपसे बात करने वाला हूं तो चलिए इस सबसे ज्यादा बैंक अजिस्टेंट मतलब क्लैरिकल के सबसे ज्यादा जो है सबसे ज्यादा पत जो है यहां पर देखने को मिलेंगे तो 715 जो है वो कम नहीं होते दोस्तों और वह भी राजस्तान लेवल पर कॉपरिटीव बैंक जो जॉब होती है वह बहुत ही शांदार जॉब है क्लेरिकल और उसमें सीनियर मैनेजर मैनेजर स्टेनों कंप्यूटर प्रोग्रामर और इन सब की जो है जॉब्स भी निकली हुई ह तो सबसे पहले मैं बात करूंगा senior manager के यहां पे 6 पद आपको दिखाई देंगे screen के उपर जो है 6 पद आपको देखने को भी लेंगे दोस्तों 6 पद उसके हैं और आगे बात करूं अगर मैं manager के तो 114 पद यहां पे manager के निकले हुए है और आगे हम बात करेंगे computer programming की तो 10 पद computer programmer के निकले में हैं और स्टैनों के यहां पे 3 है और 582 पांसो बयासी दोस्तों bank assistant के पद हैं जो कि सबसे जादा है bank assistant आप समझते है clerical cadre की जो है जो आई-वी-पेस ट्लर्क के equivalent यह job है और bank assistant जो है आप राजिस्तान सहिकारी क्या क्या है education qualifications senior manager के लिए क्या होगी manager के लिए क्या होगी और computer programmer के लिए क्या होगी उन सब की बाते हम आज करने वाले हैं अब यहां पर बात करता हूं मैं senior manager की senior manager का MBA के equivalent degree के लिए लिखा हूँ है कि आपकी master of business administration के अंदर आपकी MBA जो है आपकी होनी चाहिए MBA अगर किसी की है तो यहां पर senior manager के लिए और computer knowledge उसको होना चाहिए कि यहां पर special point जो है computer knowledge knowledge of computer is compulsory वह यहां पर लिखा हूँ है तो आपको knowledge यहां पर computer की वह होनी चाहिए दोस्तों अब आगे बात करता हूं manager की तो manager के लिए भी यहां पर same ही है आपकी किसी भी graduate किसी भी जगह से आप जो है graduate हो any university से कहीं से भी आप जो राजिस्तान एफिल्टेट हो या AICT एफिल्टेट एफिल्टेट उनिवर्सिटी हो वहां से आप graduate है तो आप manager के लिए apply कर पाएंगे वहां पर computer की जो knowledge है उसको compuls है तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं computer programmer के लिए computer programming programmer के लिए बहुस सारी अलग-अलग जो है यहां पर आपको qualifications देखने को मिलेंगी सबसे पहले अगर कोई BTEC है BE है computer science में IT में या other equivalent में तो वह इस form को फिल कर पाएगा उसके बाद अगर बात करूं अगर one year PGDCA course अगर किसी का वन year PGDCA course किसी ने किया हुआ है तो वह भी इस form को यहां पर फिल कर पाएगा और आगे अगर मैं बात करूं तो अगर को graduate degree है किसी की commerce के अंदर commerce के अंदर है और साथ ही साथ इस के अंदर अगर बात करूं मैं economics के अंदर है तो वह भी इस form को फिल कर पाएगा यहां पर computer programmer के लिए apply कर सकता है जो कि आपको बताया दोस्तों मैंने कि कितनी vacancies हैं सारी अलग अलग category की चाहे senior manager हो, manager हो, computer programmer हो, steno हो या फिर bank assistant हो दोस्तों तो टोटल यहां पर 715 पदो पर एक bumper vacancy यहां पर राजिस्तान के लिए यहां पर निकाली गई है दोस्तों आगे हम बात करेंगे next slide पे कि ओर कौन-कौन से जो है यहां पर criteria जो है, qualifications जो है, criteria जो है अगर बात करता हूँ मैं आगे next slide की, तो next slide पे आपको देखने को मिल रहा होगा दोस्तों कि यहां पर banking assistant, banking assistant के लिए यहां पर क्या है, banking assistant के बारे में कि कितना क्या होना चाहिए उनका qualifications, तो वहां पर आप बात करूँ, जो steno के लिए, steno के लिए आपको पता है, किसी भी university से आपकी graduate degree हो, और साथ में आपकी typing speed जो मागईए दोस्तों, वह 100 words per minute, English के अनदार, और 80 words per minute Hindi में, और आपको यहां पर criteria जो है, इस जगह पर आप देख पा रहे होगे, मेरे screen पे पीछे देख पा रहे हो 2019, मतलब 31 July 2019 तक जो है, या तो 18 साल पूरे हो जाए, या 40 साल से उपर ना हो, तो ऐसे जो लोग है, वह सब लोग जो है, इस वेकेंसी के लिए पात रहोंगे दोस्तों, आगे मैं आपको बात करूँगा, आगे बताँगा कि इसकी examination pattern क्या रहने वाला है, examination कैसे होने वाले है उन सब के बारे में, तो next slide प्लीज, next slide देखते हैं अपन तो आपको दिख रहे होगा, या पर की आगे अगर देख पाऊं में अगर, तो next slide आगी आपके सामने, selection process and scheme of examination क्या है, selection process कैसे होने वाला है, वो आपको respective category के अंदर अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग जो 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 पोस्ट है, उसके regarding, अलग-अलग जो है, आप स्लेवर्स जो है, दोस्तों रखा गया है, अगर मैं बात करता हूँ application की, तो वहाँ पर advertisement notice, जो on the board website पे जो आपको मिल जाएगा, कि आपको जो है, वहाँ पे सारी चीजे, वहाँ पे आपको मिल जाएगी, कि क्या स्लेवर्स रहने वाला है, और क्या रहने वाला है, आपको जो है, www.rajcrb.radasthangournament.in के उपर जाना है, और वहाँ पर आप इस वेकंसी को apply कर सकते हैं, दोस्तों, आगे अगे अगर बात करू इसके मन्त एंड प्लेस ओप examination की, तो period of online registration जो है, वो start हो चुका है, दोस्तों, 12 September 2019 से, और यह खतम होगा, दोस्तों, 6 October 2019 तक, 6 तारीक तक आप 12 बज़े तक, इस पर apply कर सकते हैं, इसके बाद अगर date of online examination की बात करूँ, तो इसकी November में इसकी tentative date है, दोस्तों, November 2019, November 2019 में इस इसमें कोई pre या main का कुछ नहीं बताया गया है, दोस्तों, इसमें सीधा एक exam होगा simply, और exam होने के पास सीधा, अगर कोई manager और senior manager होगा, तो इसका interview base पे सीधा cooperative bank के अंदर manager और senior manager बन जाएंगे वो, अगर exam clear हो जाता है तो, और बात करूँ, bank assistant की तो उनकी direct posting होगी, इसमे इसमें, जो related, उनकी relevant जो है, सारी चीजें, वह आपे उनको पातरता जो है, वो फिल करनी होगी, जैसे की, मैंने बताया कि कोई BE, BTEC होना चाहिए, computer science में, IT में, और वो सारी qualification scatters, जो है, वो complete होने चाहिए, दोस्तों, आगे मैं बात करता हूँ, आगे next slide की, तो उसमें, जो quantitative aptitude मिलेगा, reasoning मिलेगा, और यहाँ पर general knowledge, अब Rajasthan मिलेगा, computer knowledge, accountancy और एक और चीज़, इसमें add हमेशा होती है, cooperative में, Rajasthan cooperative act, Rajasthan cooperative act and rules 2001 की according, जो rules बनाया हो है, Rajasthan cooperative society के, उन rules का structure है, Rajasthan का, वो आपको जो है, वहाँ पे जो कुछ questions है, 40 questions है, वो 40 marks के आपको देखने को मिले दोस्तो, 200 questions, 200 marks के, और यह time period है, आपका वो है, 120 minutes, तो यह है हमारी manager और senior manager वाली slide जिसके आपने देखा पूरा, सारी चीज़ें आपने जानी की manager और senior manager की regarding, कौन-कौन चे subject आते हैं, कितने-कितने marks के आने वाले हैं, अगर मैं बात करूँ next slide की, तो हम देखेंगे आगे, जिसमें अपन देखेंगे कि bank assistance, Tano, computer programmer की क्या रहने वाली है, अगर बात करूँ computer programmer की, computer programmer की जो अगर vacancy की बात करूँगा दोस्तो, तो computer programmer की vacancy के लिए English है, numerical ability है, reasoning है, general knowledge है, ओप राजस्तान है, professional knowledge है, total अगर 200 marks का इनका रहता है, तो professional knowledge भी इनके अंदर जो है, इसके पर मांगी गई है, कि यहाँ पर computer programmer की professional knowledge बहुत अच्छे से होनी चाहिए, दोस्तों, 120 minutes का टाइम है, आपको यहाँ पर मिलेगा, नवंबर में इसका exam है, दोस्तों, राजस्तान में बंफर एक्दम vacancy है, जो कि राजस्तान के जो students है, जो कि bank में job चाते है, एक सहकारी bank में के लिए दिख रहा है उपर और नीचे दिख रहा है आपको banking assistant के लिए दोस्तों, तो stano के लिए बात करूँ अगर तो आपको English, numerical ability, reasoning और general knowledge ब्राजस्तान आप पर देखने को मिलेगा दोस्तों, और अगर बात करूँ मैं अगर banking assistant की, तो banking assistant में आपको English, quantitative, aptitude, reasoning, जो कि आप मैं बात करता हूँ आगे, English, quantitative, aptitude, reasoning, general knowledge ब्राजस्तान, ये एक चीज़ important है कि आपको GK ब्राजस्तान, जो कि MStudy YouTube चैनल पे भी आपको GK की जो classes है, वो live classes यहां पर करवा ही जाती है, दोस्तों, आप चाहें तो आप जाके चैनल पर बुरा check कर सकते हैं, सारे videos देख सकते ह हैं GK के regarding, अब मैं बात करता हूँ आगे, अगे अगर computer knowledge की, accountancy की, राजस्तान cooperative act and rules वो ही इसके अंदर add किया गया है, जो कि manager और senior manager में था, कि आपको जो rules and regulations है, राजस्तान cooperative bank की truth on one की according, जो amendment था, जो act था, उसके according, उस act के according, जो भी rules and regulations है, उन पे भी आपको questions जो है, वो अगर बात करता हूँ, मैं अगर total तो इसमें भी 200 marks होगा, 10 marks का आपका जो है, राजस्तान cooperative act and rules होगा, बात करो English की, तो 30 questions होगे, reasoning में 40 होगे, general knowledge में 30 होगे, computer में 25 होगे, total 120 minute का आपको time मिलेगा दोस्तों, और steno में भी आपको same 120 minute का time मिलेगा, पर इसमें 4 section होगे, आप देख पारे हूँ के पीछे English, Numerical Ability, Reasoning और Channel Knowledge of Rajasthan, यहाँ पे भी GK आपको देखने मिलेगी, तो आपके लिए बहुत फाइदे मन रहने वाला है, MStudy YouTube चैनल जो घर बैटे online त्यारी करा रहा है, उन बच्चों को जो की दूर दर आ जाया, remote areas में हैं दोस्तों, तो आप ज स्लेबस के बारे मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या स्लेबस यहाँ पे रहने वाला है, अगर स्लेबस की बात करता हूँ, तो English का स्लेबस है वो Secondary and Mathemic Level, मतलब Secondary Level की जो English होती है, उस पे आपको स्लेबस English के question पूछे जाएंगे आपसे, अब बात करता हूँ मैं आपे Quantity की जो All India National Bank जो है, यहाँ पर क्लेरिकल जो लेवल होता है, अगर सिंपल सी बात अगर मैं बोलो तो क्लेरिकल लेवल जो होता है, उसका आपको जो है, मतलब Mathematics का question आपसे पूछे जाएंगे, जो normal अपने SICI होते हैं, percentage होते हैं, और जो normal अपने topics होते हैं, दोस्तों, उसके regarding आपसे यहाँ पर questions पूछे जाने वाले हैं, अगर आगे बात करूँ मैं reasoning की, reasoning मैं आपको वह ही clerical level, reasoning puzzles बगर हैं, वह यहाँ पर देखने को मिलेगी आपको दोस्तों, अगर बात करूँ मैं numerical ability और quant की और numerical ability का level है, वह clerical level ही रहने वाला है, चाहे बात करूँ मैं banking assistant की, हा current affairs चल रहे हैं, उसकी भी classes यहाँ पर चल रहे हैं, current affairs की classes है, चाहे वह अपना political science है, चाहे हम बात करें अगर, दूसरे अगर मान लीजे, अपने constitution की बात करें, सवीदान क्वाली classes है, वह सारी चीज़े यहाँ पर आपसे पूछे जाने वाली हैं, computer knowledge जो है, computer knowledge जो है, आपक computer knowledge में questions उचे जाएंगे, उनका practical knowledge होना चाहिए, इसकी बात करूँ, accountancy की तो आपको passcode standard होना चाहिए, accountancy के अंदर की आपको पता होना चाहिए, कि कैसे हम laser बनाते हैं, कैसे हम चीज़ों को करते हैं, उनका basic जो होता है, accountancy का आपको पता होना चाहिए, दोस्तों, रहिस्ता पूरी regarding act and rules 2001, cooperative banks के rules है, उसके उपर यहां पर questions आपको पूछे जाएंगे, दोस्तों, यह आपका syllabus है, और इस ratio में आपको सारे mark, सारी जो चीज़ों करी गई है, कि ऐसे से आपका mark paper होने वाला है, तो दोस्तों, November 2019, जैसे मैंने बता है, उसको target set करो, उस exam का, जो अगर किस इसने form नहीं fill किया है, तो वो form fill करो, क्योंकि 6, यहां पर November जो है, उसका last date है, दोस्तों, तो 6 October से पहले-पहले उस form को fill कर लें, क्योंकि बाद में कोई भी network error या कोई भी चीज़ आती है, तो उसमें फिर वो ही है, कि अपन किसी को भी responsible नहीं कह सकते, इसलिए जल्दी से इस form को fill करें, November को target बनाएं और त्यारी करें दोस्तों, तो अगर मैं बात करता हूँ, कि हमारी www.study.co.at इन आपको पीछे दिख रही होगी website की, तो इस website पर जाके भी इस vacancy के बारे में आप चेक कर सकते हैं, detail study कर सकते हैं, और इस form को fill कर सकते हैं, दोस्तों, आप website पर ज